आज की मॉर्निंग बड़ी ही शानदार हो गई है। आज की मॉर्निंग इतनी शानदार हो गई है कि bitcoin के प्राइस स्काई रॉकेट हो गए हैं। जी हाँ, bitcoin आ, आखिर आप देखो डेढ़ महीना bitcoin ने नीचे के लेवल दिखाए, सत्तर से नीचे बना रहा डेढ़ महीने, मतलब छः हफ्ते bitcoin ने ऐसे निकाले। पिछला वीक अच्छा निकला था, साठ हज़ार डॉलर से सत्तासठ पे आए, लेकिन ये वीक हम डिस्कस कर रहे थे कि सत्तर तक आ जाएंगे, शॉर्ट्स वालों को लिक्विडेट करना है, लेकिन सत्तर तो छोड़िए, bitcoin ने बहत्तर हज़ार डॉलर तक के हाई लगा दिए। जी हाँ, आपके सामने है चार्ट, छियासठ सतासठ पे हम पिछले वीक आ गए थे और इस वीक की स्टोरी भी आप देखिए, इकहत्तर हज़ार seventy one thousand nine hundred and eighty one dollar पे आ चुके हैं, बहत्तर हज़ार डॉलर के करीब। और मई मंथ एंड में जाके अब गुलजार होता हुआ, आप वीकली चार्ट पे चलें तो अब नया ऑल टाइम हाई bitcoin का जो लगा हुआ है वो seventy three thousand eight hundred dollar का लगा हुआ है। अभी इकहत्तर हज़ार दो सौ पे चल रहे हैं, इकहत्तर हज़ार नौ सौ बहत्तर तक आ चुके हैं। तो बिल्कुल अगर यही हाल रहे, यही सिचुएशन रही, क्योंकि ज़रूरी है यहाँ पे अगर नया ऑल टाइम हाई लगता है मई मंथ के अंदर तो वो ज़्यादा से ज़्यादा हमको पिचहत्तर छिहत्तर या अस्सी का दिखा सकता है और हो सकता है फिर हम नीचे चले जाएं, ठीक है, या हो सकता है यहीं से यू टर्न ले लें, क्योंकि ये वीक बड़ा इंपॉर्टेंट वीक है। लिक्विडेशंस तो हो गए शॉर्ट्स वालों के, जो छियासठ सतासठ पे ट्रेड लगे हुए थे शॉर्ट्स के, उनको तो झटका दे दिया, क्योंकि वहाँ से भी bitcoin का प्राइस पाँच हज़ार डॉलर पंप हो गया। और ये पाँच हज़ार डॉलर जो पंप आया bitcoin के प्राइस में, ये ले के पंप आया बहुत सारी cryptocurrencies के अंदर। आज टॉप गेनर्स की लिस्ट पूरी गुलजार है, बात करेंगे क्या अपडेट्स आ रहे हैं वो भी डिस्कस करेंगे, तो थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा। bitcoin ने पार कर लिया है सत्तर हज़ार इकहत्तर हज़ार का लेवल। तो बिल्कुल bitcoin जब पंप करे तो बाकी cryptocurrencies के लिए मौका ही होता है। और पेपे आज फिर से पंप कर रहा है, सत्रह परसेंट इसके प्राइस ऊपर चल रहे हैं और zero point four time zero eleven fifty three के हाई लगाए हैं, ठीक है। और आप देखो यहाँ पे इलेवन सिक्सटी वन के ऑलरेडी हाई हैं, तो बिल्कुल नए ऑल टाइम हाई पे जाने की तैयारी पेपे भी यहाँ पे कर रहा है इस वीक फिर से। कल रात को हमने अपने टेलीग्राम पे डिस्कस किया था कि सोलाना की रैली आ रही थी। कल एक सौ अस्सी डॉलर के लेवल आ चुके थे सोलाना के, और सोलाना की रैली आना वो बहुत शानदार है, बहुत अच्छी है। किसके लिए? सोलाना के खुद के कॉइन्स के लिए। और वही हुआ। बोंक आज सुबह आप ले लीजिए छब्बीस परसेंट, मतलब कल सोलाना की रैली और सोलाना का ही बोंक है, सोलाना की कैटेगरी में ही आता है, तो सोलाना के कॉइन्स पे नज़र रखिएगा, ठीक है। छब्बीस परसेंट कीमतों में उछाल बोंक के प्राइस में भी आज।
तो टॉप गेनर्स की लिस्ट में बात करूं तो मोग सबसे ऊपर चल रहा है। आज मोग के प्राइस तिरपन परसेंट ऊपर चल रहे हैं। पिथ की हमने बात की थी कल, अनलॉकिंग हुई है बहुत बड़ी 2.1 बिलियन टोकन्स की, और रिजल्ट ये आ रहा है कि पिथ की कीमतों में उछाल है, मतलब प्रॉफिट मिल रहा है। अगर आपने लॉन्ग का ट्रेड लिया फ्यूचर्स में तब भी प्रॉफिट आपके हाथ में, और साथ के साथ अगर आपने खरीदा होगा तो पिथ की कीमतें कल से लेके आज भी तैंतीस परसेंट ऊपर चल रही हैं। ई एन एस चल रहा है अट्ठाईस परसेंट, रेज रेंजो प्रोटोकॉल सत्ताईस परसेंट, बॉन्क छब्बीस परसेंट, मेटिस पच्चीस परसेंट, एल एफ टी पच्चीस परसेंट जो चार पाँच दिन का कॉइन है अब छठा दिन हो चुका है, और एल डी ओ लिडो डाओ भी आज पंप कर रहा है चौबीस परसेंट। कल हमने आपके साथ एक अपडेट डिस्कस किया था Ethereum को लेके, और Ethereum खरीदे जा रहे हैं, एक लाख दस हज़ार Ethereum खरीद चुकी थी वेल्स। और रीज़न ये है कि अब जो है वो टाइम आ गया कि इसका Ethereum ETF को अप्रूवल मिलने का। जी हाँ, मई का महीना चल रहा है और मई में ही एक्सपेक्टेशन थे, और देख रहे हैं आप मार्केट में भी अच्छी खासी जंप आ गई है। ठीक है, Ethereum खरीदे भी जा रहे हैं, तो यहाँ पे और Ethereum खरीदे जा रहे हैं। जेम्स फिकल की अगर हम बात करें, swap another 350 W B T C for six thousand nine hundred Ethereum चौबीस मिलियन डॉलर के। तो उम्मीद है कि यहाँ पे जो है Ethereum ETF के अप्रूवल मिल सकते हैं हमको। तो बिल्कुल बड़ी न्यूज़ यही है, the S E C has asked exchanges to update their nineteen B four filing on an accelerated basis for spot Ethereum ETF. तो एस ई सी के ये जो सिम्टम्स हैं वो बता रहे हैं कि अब Ethereum ETF को अप्रूवल मिल सकता है। Bitcoin ETF के अप्रूवल मिले तो bitcoin चाँद पे पहुंचा। आज फिर से Ethereum ETF की न्यूज़ आई मार्केट में, तो bitcoin ने गेम कर दिया सेवेंटी टू थाउजेंड डॉलर तक। और इतना ही नहीं, मार्केट में Ethereum ETF की न्यूज़ से माहौल गर्म है। और इतना ही नहीं, Ethereum के प्राइस स्काई रॉकेट होते हुए बीस परसेंट Ethereum की कीमतें बढ़ चुकी हैं। जी हाँ, तीन हज़ार इकतीस सौ डॉलर की रेंज में Ethereum चल रहा था काफ़ी टाइम से, आज सैंतीस सौ डॉलर के बैरियर हिट कर लिए, तोड़ दिए। और अगर हम Ethereum का हाल देखें तो Ethereum ने अच्छी खासी रैली दिखाई थी चार हज़ार डॉलर तक की, तो अब Ethereum वापस कहीं ना कहीं जा रहा है, ठीक है, और नया ऑल टाइम हाई Ethereum का लग सकता है कभी भी, क्योंकि चार हज़ार आठ सौ डॉलर का ऑलरेडी नया हाई लगा हुआ, प्रीवियस हाई लगा हुआ है। तो Ethereum के प्राइस भी स्काई रॉकेट होते हुए। गाला गेम्स के साथ हम देखते हैं टाइम टाइम पे कोई ना कोई प्रॉब्लम चलता ही रहता है। पहले जो डेवलपर्स हैं उनके बीच में कुछ प्रॉब्लम हुआ था गाला को लेके, और गाला गेम्स अब क्या हुआ है, was exploited गाला गेम्स पर अटैक हुआ है, hacking attack, and the hacker minted 5 billion Gala 214 million dollar के 5 बिलियन गाला मिंट कर दिए और हैकर देन क्विकली डंप पाँच सौ बानवे मिलियन गाला फॉर पाँच हज़ार नौ सौ बावन Ethereum 21 million dollar. And the Gala game notice the exploitation and blacklisted the hacker address, preventing further selling. तो गाला पे हैकिंग हुई है, गाला को हैक करने की कोशिश और पाँच सौ बानवे मिलियन गाला डंप किए गए इस हैकर की तरफ। तो बिल्कुल इसका असर भी गाला के प्राइस पे दिखा, 0.048 से 0.037 तक के लो लगाए गाला ने, अभी 0.041 पे चल रहा है। सिचुएशन संभाल रखी है, ठीक है, जो शॉर्ट्स के ट्रेड हो सकते हैं उनको लिक्विडेट गाला करे, लेकिन कहीं ना कहीं जो है एक अटैक ज़रूर हुआ है गाला गेम्स के ऊपर। तो बिल्कुल वेल आपसे ज़्यादा स्मार्ट है और वेल्स ने पहले ही Ethereum खरीद लिए, जिन्हों, जिन्होंने ये भांप लिया, ठीक है, क्योंकि Ethereum Etf Approval की एक तरह से मार्केट में अब बाज़ार गर्म हो चुका है इस खबर से, और ज़रूरी भी है। Bitcoin Etf Approval जनवरी में मिल गया था, अब मई में डेट थी और मई का टाइम Ethereum Etf Approval के लिए बताया जा रहा था, लेकिन अब मई का एंड आ चुका है और बिल्कुल सही टाइम है Ethereum ETF को अप्रूवल देने का। तो कभी भी Ethereum Etf Approval की खबर आ सकती है मार्केट में। तो बिल्कुल आप देखो Ethereum तो खरीदा गया, लेकिन एक बहुत बड़ा गेन यहाँ पे ये देखने को मिला। Ethereum के प्राइस 20% पंप हुए हैं Ethereum Etf Approval की आड़ में, लेकिन largest one day market cap gain for Ethereum 70 billion dollar. जी हाँ, 70 बिलियन डॉलर, 70 बिलियन डॉलर एक दिन के अंदर इस Ethereum के अंदर आया, मतलब हज़ारों करोड़ रुपया एक दिन में Ethereum में आ गया because of Ethereum Etf approval. Next हम बात करेंगे शिबा इनु की। शिबा इनु के प्राइस भी मार्केट के अंदर मूव ले रहे हैं, 6% का अभी जंप है, ठीक है, और 0.4 टाइम 0 26 26 के हाई लगाए हैं, अभी 2547 पे लेवल चल रहा है। और अगर हम थोड़ा वीकली चार्ट पे चलें तो शिबा इनु के भी काफ़ी हफ्ते निकल चुके हैं और हो सकता है ये हफ्ता थोड़ा बड़ा हो जाए और शिबा इनु 0.4 टाइम 0 3 2 से लेके 3 5 तक के लेवल हिट कर ले, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट है इंजेक्टिव की तरफ से I N J coin को लेके, मतलब आ, क्या है, एक सौ पचासवां one hundred and fifty I N J burn auction is set to happen on May twenty second. तो बर्न्स होते हैं इंजेक्टिव के और एक सौ पचासवां जो I N J का बर्न ऑक्शन है वो होगा 22 मई को, और इसके अंदर estimate amount of approximately three lakh twenty two thousand dollar worth of I N J will be burn.
तीन लाख बाईस हज़ार डॉलर के तकरीबन तकरीबन I N J burn होंगे बाईस मई की डेट को। लास्ट एंड फाइनल में हम बात करेंगे investor show strong interest in Shiba Inu and Dogecoin. तो ऐसे भी इन्वेस्टर हैं जिनका इंटरेस्ट कहीं ज़्यादा है। तो Shiba Inu and Dogecoin remain option for new cryptocurrency investors और market sentiment for these coin has risen to extreme greed levels. आप देखो ये ग्रीड लेवल्स वाले जो सिम्टम्स है वो बता रहे हैं कि सेंटीमेंट भी इंक्रीज हो रहा है इन कॉइन्स का और both coin have seen significant price and volume increases recently. तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग डेटा है, नए इन्वेस्टर कहीं ना कहीं इंटरेस्ट ले रहे हैं शिबा इनु और डॉज कॉइन में। तो आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड। मार्केट की सिचुएशन काफ़ी अच्छी है और आगे जो अपडेट होंगे वो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। आप किस कॉइन पे वीडियो चाहते हैं वो भी बताइएगा, ठीक है। और नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक मिलेंगे। अगर आपने Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो बहुत कुछ मिस कर रहे हो, तो Telegram Channel को ज्वाइन ज़रूर से ज़रूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।